भारत की अंडर 19 क्रिकेट टीम का आज पाकिस्तान के साथ सेमी फाइनल मैच हो रहा है इस मैच में बधोई जनपत के सुरियावा के रहने वाले यशस्वी जैसवाल भी खेल रही है बधोई में यशस्वी के माता पिता इस मैच में यशस्वी से शतक की उमीद लगाए बैठी है माता पिता का कहना है कि यशस्वी ने जिस तरह से इस बीच मैच खेले हैं उससे उमीद है कि उनका बेटा शतक जरूर लगाएगा और टीम आज की मैच में पाकिस्तान को हराएगी क्रिकेटर यशस्वी जैसवाल की खेल को देखते हुए तमाम सीनियर खिलाडियों ने उनकी तारीफ की है और अंडर 19 में भार्ग की तरफ से उन्होंने जिस तरह से सरवाधिक रन बनाए हैं उसको लेकर उनके माता पिता पाकिस्तान के साथ हो रहे हैं मैच को लेकर काफी उतसाहित हैं यशस्वी के पिता का कहना है कि उन्होंने फोन पर अपने बेटे से मैच से पहले बात की है और उसको तमाम टिप्स देते हुए कहा कि धैरे से खेलना और शतक पूरा होने के बाद ही अपना हाथ खोलना है उनके पिता को उमीद है कि इस मैच में यशस्वी अच्छा प्रजर्शन कर देश का नाम रोशन करेंगे प्रेसर तो भाई हाथ देश के खिलाब होता है लेकिन पाकिस्तान के साथ कुछ यादा होता है तो प्रेसर करना हंडिल मेरे बेटे को आता है वह हंडिल कर लेगा यही कि मुलब अच्छा खेलो हमने तो उसको वही का दूसने का नहीं पापा मैं अपना हंडेट परसेंट कि वह अच्छा करें और बस यहीं चाहिए हम चाहें किसी भी देश के खिलाब हो लेकिन वह अपना अच्छा करें टीम को जिता कर लाए जारी चल रहे हैं महनत कर रहा है फोकस्ट रहे है अच्छा कर वो चाहते हैं कि यशसवी सीनर टीम में भी खेलें और अच्छा प्रजर्शन करें आपको बतादे कि यशस्वी के पिता थाने इस तर पर अच्छे खिलाडी है और वो समय समय पर यशस्वी को खेल के टिप्स देते हैं वही यशस्वी की मा का कहना है कि पाकिस्तान के साथ हो रहे मैच में यशस्वी से बहुत अच्छा प्रदर्शन करने की उमीद है और वोर न्यूस जस्वास सच दिखाने का